प Niagara तबेखने की सार्य कररें यह पर देखने वाला है कि जो कि आप लोय हुग सकती है वीडियो को शुorroडा चाहिते ऑनार भी की स्टार्ट करने से पहर Tara पूरा चाहते हैं या फिर आप तो इसकी अधिक इन्वर्मिशन के डिरेक्ट यहां उसे कौंटेक्ट कर सकते हैं यहां पर जैसे में आपको कल भी प्यता था कि हमें एक ब्रॉड के पैटन यहां पर देखने को मिल रहा है जो कि इसचिल अभी प्राइस उसके अंदर है अगर प्राइस है पर 12600 के नीचे चले जाता है तैन फिर हम यह क्या सकते हैं कि प्राइस है वो कहीं आकर डीप डाउन करना चाहता है और हमें एक हैल्दी करेक्शन देखने को मिल सकता है इसके साथ अगर आप थोड़ी च्छोटी टाइम फ्रेम में आके देखें तो आपको यहां पर एक सेमेट्रिकल ट्रेंगल भी देखने को मिल जाएगा तो आप पर यहां पर देखने को मिल सकता है तो फिलार में यह वाला जो पाइटन है इसको मैं अभी के लिए हाप सिर्व हाइट कर देता हूं अगर आगे जुरुत पड़ी तो हम इसको यूस कर लेंगे फ साथीचे नहीं है हमें बेट करना होगा कि मार्केट किस तरफ जाता है या फिर जो मार्केट रिपक लगबन-करिवन और गांसोन खाले और अगर डाउनवर्ट की बात करते हैं कि मार्केट इस लेवल को ब्रीच कर देता है जो कि 13,000 का है तो मार्केट नीचे 12,000 के असपार सकते हैं तो आपको इसका वेट करना होगा देखना है कि मार्केट हमें क्या मोमेंटम दिखता है अगर हमारी 14,000 के उपर होती है न हम यह मान सकते कि जो बिटकों का मार्केट है वो बहुत चाहता बोलिश है और सूपर देगे से उपर यहां पर जा सकता है वही पर दोस्ते हम लोग बात करते हैं यह मेर रिबन के बारे में तो यह मेर रिबन फिलार में सपोर्ट दे रही है बट कहीना कहीं हमें एक हैट और जैसा भी पैटर इसके बनता हुँआ देख रहा है जहां पर यह वाला है यह वाला है और यह वाला शूल्डर है अगर यह प्रॉपरली भी करते हैं तो लगपक प्राइस नीचे पार आजा 600 के असपास जो हमने एक सपोर्ट ड्रॉ कर रहा है आगे की जो अपडेट से वह हम प्राइस के आप से देख लेंगे मैग्टी एरस के थोन से बेरिश है फोर और की बात करें वहीं पर बात करते हैं वन दे के बारे में तो वन दे में भी कहीना कई बीटी इसन टॉप ऑट 83 के आसपास कर रहा है जो कि मैं आपको बताया था थोड़ा सा selling pressure हमें देखने को मिले और इसके बहुत सारे reasons भी हो सकते हैं क्योंकि मार्केट ने इतना बड़ी एक रिली दिये तो आज की साब से बात करें तो आज फ्राइडे तो यहां पर सीमी फीचर का जो चार्टे वाज बंद हो जाएगा और मंडे को खुलेगा तो ज यह है दोस्तों हमारे dominance जो कि finally break कर गी जैसे मैं आपको कल भी बताया था कि मार्केट अगर इसके उपर कल सस्टेंट कर जाता है तो मार्केट सीधे हैं पर 65% की dominance के उपर जाएगा बागे अगर आप कोई कुईक अपडेस चाहिए हो तो आप टेलीग्रम को जॉइन कर सकते ह हो क्योंकि टेलीग्रम में मैंने यह अपडेट्स पहरे ही पोस्ट कर रही थी लगबग 20 अक्टूबर के आसपस क्योंकि वीडियो बनाने में टाइम लगता है और आस वब भी एक और नई इमिच पोस्ट करके मैंने बताया था क्योंकि आप देख सकते हो 30 अक्टूबर की कि जो डॉमिनिस है वो कही ना कई इंक्रीस हो रही है तो आप टेलीग्रम पे थोड़े जल्दी अपडेट्स आपको मिल जाएंगी वापे साथे चार्ट पे तो यहां पर आपको करेंटली देखने को मिलेगा कि एजिली जो मार्केट है वो उपर जा रहा है फिला में एक थोड़ा सा रेजिश्चन 64 से लेगा 65.60 के बीच में रहेगा यहां पर एक गया पर जो कि I think फिल हो सकती है और मार्केट कहीं ना कहीं अगर हम इस लाइन को 65.70 के असपस लगबग लगबग टच करने जा सकता है अगर हम इस लाइन को थोड़ा सा और परफेक्क की भी ड्र अगर मिलता है तो फिर हम यह मान सकते कि हमें अर्ट सीजन का जो सेकेंड वर्जन या थर्ड वर्जन है वह देखने को मिल सकता है जो कि प्रॉबर दिसनंबर के आसपास यह उसकी बाद ही स्टार्ट होगा तो हम लोग इस लिए वेट कर सकते हैं लेकि तब तक अल्ट में थोड़ा सा रिस्की है पोजिशन लेना तो आप सेफ ली उसके अंदर काम करें नेक्स वाले रेंज को भी अब मैं उठा के हटा देता हूं क्योंकि हमें इस चैनल के उपर ज्यादा फोकस करना होगा अगर आप इसको ड्रा करते हैं जो कि लगपक 366 डॉलर का है यह वो जोन होगा जिसके नीचे अगर प्राइस जाता है जिसके अब बड़ी बात नहीं है अगर प्राइस यहां पर थोड़ा आता भी तो हमें आपिस देखने को मिल जाएगा लेकिन अगर इसके नीचे प्रा अगर बिटकॉर अपना करेक्शन बारा चर तक लेता है तो पॉसिबल से नार्य यही बनेगा कि जो इधिर में वो नीची की तरफ करेक्शन लेने आए अगर आप अप्रेंट को देखना चाहते हैं तो मेरे साब चाप इसका ब्रेक होने का वेट कर सकते हैं यहां पर पॉस इसके लिए वेट कर सकते हो इंडिकेटर की बात करें तो इंडिकेटर स्थिल नेगेटीव है यह मेरे रिबन के नीचे प्राइस आ चुका है जो कि मैंने आपको इमें वाली वीडियो में बताया था तो यह अब रेजिस्टनस का काम करेगा तो प्राइस अब तो उपन नह यहां पर कि जो मार्केट को कहीं ना किस लेवल पाकि हिट करेगा और फिर यह सिक रिवर्स होगे प्राइस उपर की तरफ जाना चाहिए हलागि अभी तक प्राइस के नदर कोई भी रिवर्सल नहीं आया लेकिन अगर आप आप नहीं आप आप एक अच्छे बैनिफिट में ह सकता है अगर वो नहीं होता तो मार्केट के अंदर हमें ज्यादा बड़ा क्रेश दिखने को मिल सकता है जो कि बिटकॉइन की प्राइस के साथ इफैक्ट हैं पर हो सकता है तो इसकी जो आपको रेगुलर में देता रहूंगा नेक्स की बात करते हैं तो यह है दो सो चैनलि में अभी तक कोई भी ब्रेक नहीं हुआ है लेकिन जिस तरीके से प्राइस ट्रॉपमेंट ले रहा है चांसे थोड़े से ज्यादा है अगर इंडिकेटर की बात के तो इंडिकेटर भी स्लाइट नीचे कर रहे हैं अगर वन डे के साब से भी देखा जाए तो वन डे में कह के बॉटम जो कि 29 परसेंट है वहां तक आने कि इसमें पॉसिबिलिटी बनती है तो थोड़ा सा चेन लिंक पर धियान रगना हो सकते आपको कुछ अच्छा ट्रेट मंजा और पॉसिवल सेनारियो में अगर चार सारे चार डॉलर तक आता है तो फिर हम वहां से एक लॉंग से 25.5 डॉलर तक नीची तरफ किर सकता है फिलाल में अब प्राइस के बात के तो लगवर 27.5 तक आ गया है थोड़ा से रास्ता बाकी है यहां पर चार से हो सकते कि मार्केट थोड़ा साब रिवर्स कर रहे हैं तो इसका हम लोग वेट करते हैं देखते कि मार्केट किस सब्सक्राइब करता है लेकिन अगर यहां पर आप से डबल टॉप के साब से ट्रेट को देख रहे हो तो मेरे साब से यह चीज़ रहेगी कि डबल टॉप का क्योंकि अब यह नेकलाइन है पर ब्रेक हो गई है तो लगपक लगपक डबल टॉपकर यहां से ब्रेक करेगा तो प्राइस को नीचे 0.21400 की रिंच में आप ला सकता है तो चले वेट करते से देखते हैं कि इस फाले पॉइंट पर क्या करता है क्योंकि यह बहुत अच्छा सपोर्ट आकर यह तूटता है तो प्राइस केंदर क्रैशिस हैविली हो सकते हैं नेक्स उसको कोई की बात करें तो यह दोस्तों नीचे जा रहा है जो कि बीर फ्लैक के हमारे टार्गेट स है अगर हम इसको यहां से काउंट करने की कोशिश करें तो लगपक जो टार्गेट है वो 12.3 डॉलर के असपास है तो यस डेपनिली एक अच्छी ऑपरशुनिटी है आप लोगों के पास कर आप कोई ग्रैप करना चाहिए बाकि अभी यहां पर सपोर्ट मिलेगा 13.2 के आस सकते हैं इसके साथ मैंने बहुत टाइम पहले आपको बता था कि कही ना कहीं हमें एक हैड इंच शूल्डर बनता हुआ मिल रहा है हाला कि मैं इसको प्रॉपर ली शूल्डर नहीं मान सकता हूं कि इसको यहां तक वापिस आना चाहिए था लेकिन फिर भी कहीं हमें कुछ ऐसी position मिली हैं जहां पर की प्राइस नीची की तरह और अगर यहां पर पर फ्राइस को फाइन नहीं हुआ तो इस वह वह वापिस यहां पर हो सकता है कि जो प्राइस से वो थोड़े टाइम तक होवर करें एंड फिर हमें फाइनल एक ड्रॉप देखने को मिले इस पॉइंट तक जो कि इसके बेस तक ला सकता है जो कि 3.6 टॉलर के आसपास है तो लेट्स की मार्केट आप पर क्या मोमेंटम देता है इस्टिल अभी भ सब्सक्राइब कर सकते हैं वह दो सब्सक्राइब करें लेकिन क्योंकि अगर बागी सारे यहां पर गिरते हैं बिटकॉइन के साथ तो चांस बिटकॉन के के भी हैवी हो जाएंगे कि यह भी यहां पर ड्रॉप करें और करीबन करीबन अपना जो अगला लेवल है लगवग 234-236 उसके 20 तक यह आ सकता है तो वेट करते हैं कि क्या होता है यहां पर दो लेवल से हैं फिला में सपोर्ट 252 से लेका लगवग 256 है यह ब्रेक होता है तो दो फिर हम अगले रिवल के वेट यहां पर कर सकते हैं तो बस दोस्तों हैं सारे कोई हैं अब चल दे सीथा अपनी निव्स पर जोन्यूज कि तरफ से यानि की डी से एक्सेंट्राइब का कहीं ना कहीं चुब वालियू में वह आप डॉप हो रहा है क्योंकि जो आपको पत सब्सक्राइब और इसके साथ जो बारे में आपको अब्रेट करा था जो कि हार्वेस्ट का था कुछ मिलियंस डॉलर का है उसमें सब्सक्राइब जो यहां पर सब्सक्राइब अब इसके अंदर भी आप देख सकते हैं अलगे लग आपको डेक्स मिल जाएंगे आपके देखने को किसका कितना वाल्यूम है अभी इंफ्लेंस हो रहे हैं जो प्रोडक्स हैं फिर उनकी वैसे तो हमें यह दियान रखना है कि जो डेक्स से उनको थोड़ा सा अलग बनाया जाए फ्यूचर में जो कंपनी बना रहे हैं ताकि वह इन प्रोडक्स से इंफ्लेट ना हो और वहां पर जो वाल्यूम हो अच्छा बना रहे हैं क्योंकि अगर हम सेंट्राइब बना हुआ है लेकिन उसको इंप्लिमेंट करना थोड़ा सा हाड़ यहां पर ब बात करें तो थ्री टाइम होता है यह बिट कोई का क्योंकि आए नो किसका प्राइस कम है और जो टोटल सप्लाइब भी बहुत ज्यादा है तो फिलाव में फिक्स नहीं पर सर्कूलेटिंग सप्लाइब का वन थर्ड यहां पर करेंटली यह लोग होल्ड करते हैं जिसमें स क्योंकि 7.5 परसंट सप्ला है करीवें करीवें आठ मिलियंग की वह यहां पर हेल्ट करता है तो यह चीज़ थोड़ा सा देखने वाली बात है अगर इधिरियम की सबसे यहादा सप्ला एक्सेंजिस के हाथ में चलेगे तो वह एक वेल्स बन जाएंगे तो यह धियान रग सकती है वह यहां पर ना हूँ अगली दोस्तों जो खबर आ रही दोस्तों वहार यह बिटकॉइन की तरफ से दोस्तों बिटकोइन का एक हिस्टोरिकल डेहां पर आ सकता है अगर बिटकोइन के उपर अगले चार से पांस दिन यानिकि आज के सबसे बात करें तो लगपक प प्राइस हंड्रेड डॉलर था तब वहां पर यह उपर रहा था करीवन करीवन दो दिन तक और जब प्राइस 1000 डॉलर के आसपास था तब भी 100 डे के उपर यहां पर रहा था इस इमेज में आप क्लिरली देख सकते हूं कि सबसे पहले जब बिटकोइन का प्राइस एक डॉ कर सकते हैं इस बार फिर से अगर यह चीज हो जाती है तो करीबन करीबन सो दिन तक प्राइस दस यह डॉलर के ऊपर यहां पर रह सकते हैं अब यह स्मार्टफोन उनका नया स्मार्टफोन आने वाला जिसका ना में मैट 40 और एक नई ब्रैंड निव सीरीज आने वाली जिस के अंदर 5 ननो मीटर की चीपसेट यूस होंगे जैसे कि आपल की आइफोन 12 प्रो मैक्स या फिर हम के तो आपल आइफोन 12 की लाइन अप में आपर यूस करेंगा थे उसी तरह कि से क्री 900 का प्रोसेसर होगा और सबसे ज्यादा इंट्रेस्टिंग बात जो है वह यहां पर लेंगे उन सबी को यह चीज इन बिल्ट यहां पर मिलने वाली है और इसके अंदर आपर पर फॉर्म होंगे डूट आफ्लाइन ट्रांजेक्शन यह नहीं बताएं किस तरह होंगे बैस यहां पर बहुत ज़्यादा प्रॉमेसिंग बहुत ज़्यादा का सकते हैं यह स्मार अगली दोस्तों जो खबर आरे इरान की तरफ से और इरान की दोस्तों जो सेंट्र बैंक है जैसे हमारी RBI होती है उसको गवर्मेंट ने अब यह आदेश आप कह सकते हैं या फिर आप यह कर सकते हैं तो यह अच्छी बात है अगर आपका सेंट्र बैंक को सपोर्ट करता है बट था इसमें यह जी धान रखना है कि अगर वो कंट्री के सभी परसंट्र बैंक को फंड कर सकते हैं तो सेंट्र बैंक उसको कस्टेडी में लेकर लॉक भी कर सकता है है लेकि एक तरीक से देखा है तो अच्छा है क्योंकि इरान कहीं ना कहीं थोड़ा खुलता जा रहा है क्रिप्टो के लिए पहले माइनिंग को अलाओ कर आप जो रेगुलेट करें जो माइनर्स फ्यूचर एकसपाईरी की तरफ से जिसमें 750 जो है वह एकसपाईरी आज होने वाली है आज होने वाली है हो गई है आल्मुस्ट हम यह कह सकते हैं तो यहां पर पताएगा कि 30 अक्टूबर को एकसपाईरी होने वाली है फिला पर तो मार्केट में इतना कोई खास असर हमें देखने को नहीं मिला है लेकिन इतना कोई बड़ा मोमेंटम हमें कोई देखने को नहीं मिला है तो फिर हो सकता है कि अभी जब यूए से का मार्केट यहां पर ओपन होगा तो शायद हमें इसका और चीज़ देखने को मिला है तो थोड़ा सा पर ख्याल रखना 750 की या पर एकसपारी आपए तो पसना होगी यहां पर बसक्राइब करें अडा कुछ आप सो यह बीट्रेस्टेंग करें अब दोस्तों सब्सक्राइब करना बिलकुर आ बहुत भूरा क्लिक करें ताक्या मेरा चुछ झाल यह बाइव